अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब? ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह मैं खैरियत से हूँ। मैंने आप सब लोगों को बहुत मिस किया, मैं गई हुई थी तो आज ही मैं वापस आई हूँ। ये मेरी सिस्टर ने मुझे आज ये रेड रोज़ दिए हैं, मुझे welcome किया बड़ा अच्छा सा।
हाँ जी, अस्सलाम वालेकुम, मैं भी यहीं पर हूँ।
और मैं हाँ जी,
हाँ जी, मेरी प्यारी बहन आ चुकी है और मुझे यकीन नहीं था कि सब इसका इतना ज़्यादा पूछेंगे। और ये है मेरा छोटा भाई।
ये है बादशाह भाई, मैं इसको बादशाह भाई कहती हूँ। <laughs> ये बादशाह है। और आप सब बताएं, आप सब लोगों के मैंने वीडियो नहीं देखी काफ़ी दिन से, कमेंट्स भी नहीं पढ़े, मैं बहुत बिज़ी थी। आप सब लोगों का कैसा टाइम गुजरा है मेरे बगैर?
हाँ जी,
चलें ठीक है, फिर कल बात होती है। ये ऐसे ही करती है हमेशा, मुझे नहीं बोलने देती।
मैं आई हूँ अपनी बाकी सिस्टर के साथ, हम फलूदा खाने आए हैं।
हाँ जी, ये हम आज फलूदा खाने आए हैं।
ये मेरी सिस्टर है ऑस्ट्रेलिया वाली और ये मेरी सिस्टर है जिनका चैनल है।
ये है, हाँ
हेलो।
हाँ जी,
वालेकुम। हाँ जी, वालेकुम अस्सलाम। आ जाइए आप भी।
जी मैं आ गई। ये हमारे city का बहुत ही मशहूर फालूदा है, यादगार, और यहाँ पर गर्मियों में बहुत रश होता है और बहुत टेस्टी है ये।
हाँ जी,
ये ऐड बड़ी अच्छी देती हैं, मजाक कर रही हूँ, मेरे को उर्दू नहीं बोली जाती नहीं देर।
हाँ जी। और अभी हम खा रहे हैं फलूदा।
हाँ जी, ये है सेवियाँ और बहुत पसंद है मेरी बाजी को। रबड़ी भी मैं खाती हूँ, सिर्फ ये वाला, मैं वो रबड़ी नहीं डलवाती। वो आया था लेने, वो कहता कि दो सही बनाने और एक गलत। <laughs> मैंने कहा ये गलत है, वाइट वाला। पहले तो वो दे ही नहीं रहे थे, फिर हमने कहा आप हमने खाना है, वो कहता नहीं उसका टेस्ट नहीं आएगा। मैं क्या खाना, मैं वहाँ टेस्ट आवे ना आवे तो बना के लेके आ।
हाँ जी, ये मेरी सिस्टर इधर है। हेलो। हाँ जी, कैसी हैं आप?
जी हाँ जी, अच्छा ठीक ठीक ठीक, मुझसे मुखातिब हैं, ठीक है।
चले, और ये मैं इधर हूँ।
मैंने कहा।
चलें ठीक है, अब हम खाते हैं फिर बात होती है।
बहुत ज़्यादा शुक्रिया जो सब मेरी सिस्टर को मिस कर रहे थे। हम हैं लाहौर में और अब जा रहे हैं घर वापस। बड़ा अच्छा लगता है जब सब लिखते हैं कि हमारा ये शहर है, जैसे लाहौर, फैसलाबाद, चिन्योट। तो अपनी जगह देखकर इंसान वीडियो में ही देखकर कितना ज़्यादा मिस करता है। और जब आप ख़ुद आ जाते हैं पाकिस्तान में फिर तो बात ही कुछ और होती है कि कहीं भी चले जाओ, लेकिन जो फीलिंग्स हमारी अपने शहर के साथ है, अपनी जगह के साथ है, ऐसे ही जो फीलिंग्स हमारी अपनी फैमिली के साथ है, हमारे पेरेंट्स, हमारे माँ बाप, बहन भाई, हमारे रिश्तेदार, इंसान कहीं भी हो उसको सुकून नहीं मिलता जब तक वो अपनों से आकर ना मिले। तो आप कहीं भी बाहर रहते हैं, जब भी वापस आएँ ज़रूर मिलें।
पाकिस्तान में सुबह के टाइम ये नाश्ते और ये कुछ नाश्ते बारह बजे ख़त्म हो जाते हैं। मुझे भी वापस ऑस्ट्रेलिया जाकर ये सब breakfast बहुत याद आने वाले हैं। हम breakfast फैमिली के साथ करेंगे, जो कि टाइम बहुत कम मिलता है सुबह आना। नान चने, हलवा पूरी, ये ऐसे breakfast हैं कि आप टाइम पर वहाँ पर जाकर खाएं तो ही ज़्यादा बेस्ट टेस्ट फील कर सकते हैं। बल्कि मैं इनको यही कह रही थी कि आपने मुझे ऐसी इकट्ठी पूरी लाकर नहीं देनी, दो तीन बस एक करके साथ साथ लेकर आए। और अब ये इतनी गर्म है कि तोड़ना भी मुश्किल हो रहा है मेरे लिए। आलू वाला नान, इसका टेस्ट भी बहुत अच्छा है। मेरी सिस्टर जो ऑस्ट्रेलिया से पाकिस्तान में आई हैं, इनके साथ मेरा टाइम बहुत साल बाद है। टाइम भी इतना लिमिटेड है कि मैं ज़्यादा टाइम पाकिस्तान भी नहीं रह सकती। दिल तो बहुत कर रहा है, लेकिन बात वही आ जाती है कि मजबूरियाँ। जो भी सब पाकिस्तान से बाहर रहते हैं, जब वो वापस आते हैं अपने मुल्क में, तो साथ ही पहली बात ये होती है कि वापस कब जाना है, मोस्टली लोग पूछते हैं। ये फ्रेश मिल्क रेस्टोरेंट में सप्लाई हो रहा है। तो मैं ये बता रही थी कि उनके दिल पे जो बाहर रहते हैं क्या गुज़रती है जब वो पूछते हैं वापस कब जाना है, तो बहुत ज़्यादा उनके मसले, जॉब, वहाँ के हालात और वो सारी चीज़ें आ जाती हैं। जब उन्होंने वापस जाकर उसी रूटीन में रहना है तो वो अपना एक टाइम जो है, बहुत चीज़ें पता नहीं कितनी इंसान छोड़ कर आता है सिर्फ एक अच्छे टाइम के लिए। तो सबसे ये है कि कोशिश यही होनी चाहिए सबकी कि जो भी लोग आते हैं उनके साथ आप सब बहुत प्यार से रहें, कोई बात हो भी जाए तो दिल में ना रखें। पाकिस्तान में पेट्रोल का रेट ऑलमोस्ट हंड्रेड के पास है, नाइन्टी टू रुपीज़। यहाँ पर तो ये मैं सर्विस देख रही थी कि आप मतलब बैठे हैं कार में, पेट्रोल डालते हैं, सर्विस है उनकी तो हम पे कर देते हैं।
लेकिन दूसरे कंट्री में आप कार से ख़ुद ही उतरें, पेट्रोल डालें, अंदर जाकर पे करें, तो फिर ये सिस्टम है। कार्ड का मुझसे पूछा था, जो हम अपने डेबिट कार्ड यूज़ करते हैं दूसरे कंट्री में, तो पाकिस्तान आकर atm में वही कार्ड यूज़ करने। सब atm पर वो कार्ड एक्सेप्ट नहीं होंगे। बेहतर है कि पाकिस्तान में आपका अकाउंट हो या आपके हस्बैंड का अकाउंट हो, तो फिर ज़्यादा आसानी है। जिसकी चेकबुक होनी चाहिए। अक्सर कार्ड यूज़ नहीं होता atm पे, कोई प्रॉब्लम होती है तो चेकबुक होती है, तो आप बैंक से भी ले सकते हैं या किसी को देकर भी अपने पैसे आप भेज सकते हैं कि हमें पैसे ला दें। अब अगर किसी और atm पर वही कार्ड यूज़ होते हैं या एक्सेप्ट करते हैं वो कार्ड जो हमारे ऑस्ट्रेलिया में ओवरसीज़ में हैं, तो उनकी फिर फ़ीस अलहदा है। और फिर वही करेंसी जब ऐसे कन्वर्ट होती है पाकिस्तानी रुपीस में, फिर उसकी फ़ीस अलहदा है। बेशक आप टेन डॉलर दें, ट्वेंटी डॉलर दें, लेकिन अगर आपको मोस्टली कार्ड यूज़ करेंगे तो वो फ़ीस सारी ऐड हो जाएगी। तो उसके लिए ये है कि जब आप पाकिस्तान आएँ, आकर अपना अकाउंट ओपन करवा लें और बैंक से आप चेंज लें, जब भी पैसे निकलवा लें उसके बाद, या जब आप अपना अकाउंट ओपन करवाएं, या पाकिस्तान आकर एडवांस में या पहले आने से पहले दो हफ्ते पहले किसी को कह दें कि ऐसे चेंज का अरेंज कर दें। चेंज होना बहुत ज़रूरी है, स्पेशली जब हम ऐसे चीज़ें लेते हैं। ये मैं सब डेट्स देख रही हूँ और सब जो डेट हैं मैंने टेस्ट भी की हैं। और फिर मैं इसे कह रही थी कि आप पैसे ऊपर ले लें, मैंने सब टेस्ट भी किए हैं। वो कह रहा था कि नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। तो मोस्टली ऐसी जगहों पर चेंज नहीं होती कि आप फाइव थाउजेंड दे दें या वन थाउजेंड दे दें, तो चेंज रखना साथ में बहुत ज़रूरी है। और घर जाएं तो अपने माँ बाप के लिए ज़रूर कुछ लेकर जाएं, जैसे खजूरें बेशक हो जाएं, इसमें बहुत शिफा है। अल्लाह पाक बरकत दे। बेशक ये बहुत महंगी ना होंगी, लेकिन उनके दिल से जो दुआ होगी, बरकत होगी, तो वो आपके पैसे में और बरकत होगी। अगर कोई नुकसान भी हो रहा होगा तो अल्लाह ताला किसी न किसी तरीके से वो रोक देगा, सिर्फ़ उनके दिल खुश होने से।
मैं अपनी सिस्टर के साथ स्टोर में कुछ टाइम स्पेंड कर रही हूँ। जल्दी मुझे जाना है ऑस्ट्रेलिया वापस, तो बस हमारा ये टाइम जो है कि थोड़ा सा इकट्ठे हो जाए। ओवरसीज़ से आकर सबसे पहले आपको पानी और दूसरे अपने फूड का ख्याल करना चाहिए। बहुत ही लाइट फूड लेनी चाहिए एटलीस्ट फ्यू के जो कुछ दिन हैं। सफ़र भी किया होता है और अगर आप कुछ टाइम के लिए भी आते हैं तो और बच्चों के साथ भी हों तो अपना और बच्चों का ख्याल करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। खाना सही होगा, ख्याल होगा तो ही आपका जो ट्रिप है वो सही हो सकता है, वरना इतनी मेहनत से इतने पैसों के साथ बाहर के मुल्कों से निकलना वहाँ की सारी ज़िम्मेदारी से बिल्कुल भी आसान नहीं है। बहुत ज़्यादा शुक्रिया वीडियो देखने का। अल्लाह हाफिज़।